नमस्कार दोस्त तो भाई आजकर कौन नहीं चाहता कि घर बैठे-बैठे मेरा प्रोडक्ट मेरे पास पहुंच आए यानि कि मैं घर बैठे-बैठे किसी भी प्रोडक्ट को बाइक कर लो लेकि दोस्त मैं आपको बता दो कई सारे ऐसे यूजर्स हैं कई सारे ऐसे परसन हैं जो कि online समान तो खरीद लेते हैं लेकिन वहीं पर बहुत सारे ऐसे परसन हैं जिनको अभी तक यह मालूम नहीं है कि online समान कहां से खरीदा जाता है या फिर online समान खरीदने के लिए क्या क्या प्रोसेस करनी परती है साथ ही वहाँ पर अपना अकाउंट कैसे क्रियेट करना परता है bank account कैसे link करना परता है यह सारी चीज़ें उन्हें मालूम नहीं होती है तो भाई आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग अपने Amazon app में bank account को कैसे link कर सकते हैं और साथ ही Amazon app में account कैसे create कर सकते हैं देखिए यहां पर आपको बहुत सारी फायदे प्रोडक्ट को वाई कर सकते हैं लेकिन कभी-कभी आप लोगों ने देखा होगा कुछ ऐसी प्रोडक्ट होती है जो कि cash on delivery eligible नहीं होती वहां पर मुझे online ही paid करना परता है पैसा रूप्या तो उस condition में मुझे bank account भी link करना होता है तो भाई आज की इस वीडियो में मैं आप लोगो से एक छोटी सी request है प्लीज भाई आप लोग वीडियो के description में जाओ वहां पर आपको एक चैनल का लिंक दिख जाएगा उस लिंक पर जाकर कि क्लिक करो यार आपके सामने सुमित भारती इंडियन यूट्यवर की नाम से एक चैनल open हो जाएगा वहां पर आपको YouTube के स कैसे कर सकते हैं तो भाई इसकी दिए थोरा सा मुझे साइट लेना होगा तो सबसे पहले साइट लेने ही लेता हूं यहां पर आपको मैं साइट में एक मोबाईल के screen दिखाऊंगा इसका ठीक है वहां पर आप कियरफुली ध्यान देते रहेगा कि आखर में क्या क्या प्रो अभर जाएगा अलाव कर देना उसके बाद अलाव करने के बाद आपके सामने कुछ तरीके का एंटरफेस आ जाएगा देखिये कुस इस तरीके से ठीक है अब यहां पर option दिए गए हैं मैं आपको पूरी बाड़ी की से समझाने की कोशिश कर रहा हूं आप वेडियो को एंड तक ही देखना यहां पर एक option है उपर में already a customer sign-in यानि कि अगर आपने पहले से ही अमेजन एप में account create कर रखा है तो अच्छी बात है कोई बात नहीं यहां पर आप already a customer पर क्लिक कर दीजिए क्लिक करने की बाद आपके सामने कुछ इस तरीकी का इंटरफेस आ जाएगा और यहां पर देखिए login का option दिया हुआ है अगर आपने mobile नंबर से create किया था या फिर email आड़े से create किया था वह यहां पर डाल करके continue उपर क्लिक कर दे खैर इसको छोड़िया मैं back करता हूं यह तो एक समझाने के लिए था अब देखिए एक नीची में सबसे नीचे option असकीप साइन इन जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो साइन इन का option आ जाएगा आप फिर वही वाला option डाल करके यानिकी email id बगएरा या फिर नंबर डाल करके sign in कर लेना लेकर अगर माल लेजिए आपने अभी तक अपने mobile में या फिर यूं कहिए Amazon app में account create नहीं किया है तो यहां पर आपको एक option दिखेगा new to Amazon.in create an account इस पर क्लिक कर देना है जैसे तो आपके समने एक form open हो जाएगी कुछ इस तरीके से यहां पर देखे उपर में लिखा हुआ है create account new to Amazon अब यहां पर आपको आप ध्यान पुर्वक देखते रहिएगा देखिए नाम मैंने डाल दिया आप यहां पर mobile नंबर डालना है तो mobile नंबर है देखिए मैंने mobile नंबर डाल दिया है अब आपको यहां पर कुछ भी नहीं करना email वाले option में set password पर click कर देना है यहां पर आप randomly जो भी password अभी लगाना चाहते हो लगा सकते हो या फिर आपके उपर depend करता है कि आप password कैसा लगाना चाहते हो तो मैं फिलहाल के लिए अपना password अपना नाम भी रख देता हूं या फिर वही नाम जो उपर में डाल रखा है देखिए मैंने password डाल दिया अब आपको क्या करना है verify mobile नंबर पर click कर देना है ठीक है तो जैसे ही आप इस पर click करोगे ना तो आपका मॉइल नंबर verify होना start हो जाएगा अब आपकी mobile नंबर पर एक OTP जाएगी कुछ ही सेकेंड में ठीक है इतना आपके इंटरनेट की स्पीड देखिए OTP आ चुकी है अब यहां पर आपको ओटीपी का option मिल जाएगा इसे इंटर दा ओटीपी मैस से इल्फू थोड़ा सा वेट कीजिए देखिए यह रहा ओटीपी अब यहां पर आपको अपना OTP डाल दीना है OTP डालने की बाद आपको क्या करना है create your Amazon account पर क्लिक कर देना है क्लिक करने की बाद आपके सामने कुछ इस तरीकी का इंटरफेस आएगा थोड़ा सब वेट करते हैं इंटरनेट की स्पीड जो है ना काफी सलो चल दहीं है देखिए अब जो है आपने अपना एकांट तो create कर लिया Amazon एप में आपको कह करना है कंटिन्यू सौफिंग पर क्लिक कर दिना है क्लिक करने के बाद अब आप यहां पर लॉग इन हो चुकी हो मैं आपको थ्री लाइन पर क्लिक करके देखा देता हूं देखिए हेलो अमीत उपर में आगया आपका प्रोफाइल लेम ठीक है तो इसका मतलब अब आप लॉग इन हो चुकी हो अब आप यहां पर से कोई भी समान प्रोड़क्ट वाइक कर सकते हो फिलाल कर दिया भी कोविड-19 की प्रगोप चल रही है इस कंड या अमेजन एप में लेकिन अब बात आ रही है कि बैंक एकाउंट को कैसल लिंक करो तो देखिए इसके लिए भी छूटा सा प्रोसेस है बस आपको वो करना है ठीक है यहां पर आपको थ्री लाइन का ओप्शन दीख रहा होगा आप स्क्रीन पर देखिए थ्री लाइन का सब्सक्राइब करना है उसके बाद देखिए यहां पर आपको एक ओप्शन दिखेगा योर एकाउंट का ठीक है इस पर क्लिक कर देना है इस पर क्लिक करने की बाद आपके सामने इस तरह का ओप्शन कई सारे देखने को मिलेंगे यहां पर नीचे के तरफ स्कॉल कीजिए तो यहां पर आपको एक ओप्शन दिखेगा मेनेज पेमेंट ओप्शन का ठीक है इस पर आपको क्लिक कर देना है इस पर क्लिक करने की वाद अब आपके सामने कुछ इस तरह के का इंटरफिस आ जाएगा ठीक है अब यहां पर देखिए एक ओप्शन है एड़े पेमेंट म पर क्लिक कीजिए तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आजाएगा अब देखें यहां पर मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना ATM कार्ड कैसे लिंक कर सकते हैं ठीक है दोस्तफ अगर आपके पास ATM कार्ड है तो अच्छी बात है आप इस तरीकर से यहाँ पर आगर के लिंक कर सकते हैं लेकिन अगर आपके पास ATMusement कार्ड नहीं है यान की क्लिक करना है इस पर क्लिक करने के बाद अब आपके सामने इस थरह का il i अभी काम करेगी जब आपके मोबायल में वो लगा हुआ होगा जो आपके bank account से link किया हुआ है ठीक है दोस्त यह तभी वर्क करेगी यह जो option है तभी वर्क करेगी वर्ना यह वर्क नहीं करेगी देखिए अपर आज शुका है update your mobile number update your mobile number in the currently logged in Amazon account यानि कि यह जो mobile number है ना वो मेरे bank account से link नहीं किया हुआ है इसले यह work लाकर नहीं कर पा रही है वियुम्ट का रही तो भाई आप क्या करना आप उस नम्बर को मोबाईस गत्याया लोग को बाईस कृण्ट करना जिसक्ति सब्सक्राद कर लेगा तो यह डिए अव्याक्शलों कर लेगा अज है तो थोड़ा सा बैंक चलते हैं tussen बीडियो को केरफुली देखेगा एक पार्ट मिस मत करना वरना समझ नहीं पाओगे देखिए मैं अपने नाम डाल देता हूं नाम डालने के बाद कार्ड नंबर डालना है देखिए मैंने कार्ड नंबर डाल दिया है अब आपको क्या करना है नीचे में एक्सपारी डेट डालना है कि एक्सपारी डेट क्या है तो यहां पर आप चूज कर लिजिए जैसे क्लिक करोगे तो आपके सामने ऑप्सण आ जाएंगे उसके बाद आपको यह डालना है तो देखिए मैंने यह भी डाल दिया है स्वारी यह यह नहीं है यह टूजन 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 टूटी फोड है ठीक है अब आपको क्या करना है एड योर कार्ड पर क्लिक कर देना है ठीक है अब देखिए यहां पर जो है अमित कुमार तो आ गया नाम उसके फोन नंबर पिन कोड एड्रेस लाइन टू सीटी अस्टेट यहां पर आपको क्या करना है अपना एड्रेस वगेरा डालना है जहां पर आप हर बार प्रोड़क्ट को मंगवाना चाहते हो तो मैं यहां पर एड्रेस वगेरा डाल देता हूं पहले आपको नाम डालना है नाम तो अटोमेटिक ले लेगा डिडेक्ट कर लेगा यहां पर आपको मॉबाइल नंबर डालना है मुवाइल नमबर डालने के बाद आपको पीन कॉट डालना है जहां पर आप प्रोडेक्ट लाओना चाहते हो मगवाना चाहते हो ठीक है उसके बाद एड्रेस लाइंड वन यहां पर आपको अपना एड्रेस देना है कि और लाइन टू में भी आपको एड्रेस ही देना है कि अधिकर दोस्त इतना कुछ करने की बाद यहां पर आपको सितीत नेम देना है चै कहा है पर आप रहते हो तो मैं टैद ड़ेता हूं अब निवल यह पर चिट आपको देना है मैंaja चाहिता उसके बाद आपको यह सारा प्रोश्रेक्रेस करने की बात आपको क्या करना यूज डिस एड्रेस पर क्लिक कर देना है क्लिक करने की बाद आपके सामने पैमेंट मेठेट का जो ऑप्सन है एड़ेट का आज आज आएगा यानि कि देखिए अस्टेट वेंग आप इंडिया का मेरा बैंक अकॉंट है यहां पर आपको बैंक अकॉंट का फोर डिजित नं आप में बैंक अकॉंट को क्रियेट कर सकते हैं और साथ ही आप अपने एमेजन एप में ATM को लिंक कर सकते हैं यानि कि यू कह लिजिए कि आप अपने बैंक अकॉंट को लिंक कर सकते हैं क्योंकि देखिए बैंक अकॉंट नमबर आपका आ चुका है अब यहां से कोई भी सम ठीक है दोस्त तो अब आपको मालेजी कोई वैसा प्रोड़क्ट आ जाता है जो क्यास और डिलेवरे एलिजिबल नहीं है तो आप क्या कीजिएगा डारेक्ट मैं आपको एक प्रोड़क्ट वाय करके दिखाता हूं यानि कि वाय तो नहीं करूगा लेकिन सारा प्रोसेश बत करने की बाद देखिए यहां पर आपको बाय नाव का ओप्शन देख जाएगा जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीकी का इंटरफिस आज आएगा आप क्येरफ़ली देखिए देखिए यहां पर आ चुका है उपर मेरा एड्रेस डिलेवरी ए इस पर क्लिक करने की बाद देखिए यहां पर आ गया है क्रेडिट एंड डेविट कार्ड का ओप्शन तो मैंने अभी अभी डेविट कार लिंक करके आपको दिखाया यहां पर देखिए अब आपको सी भी नंबर पूछा रहा है आपका सारा कुछ यहां पर सेलेक्ट किया की बिखिए अब आपको सिर्फ यहां पर सी भी नंबर देना है जो आपके पीछे रहता है तीन अंका स्वी नंबर जैसे नंबर दोगे और उसके बाद यहां पर कंटीनिव पर क्लिक पर लिए न तो आपकी फिसके बैंक से पैसे कट जाएंगे उसके बाद आपका जो प्रोड़क्ट है आपके घर तक डलीवर हो जाएगा पांसे छे साथ दिनों तक ठीक है और अगर याने कि अगर आपका यह प्रोड़क्ट बिना पैसे कि बिना बैंक से कटवाए पैसे घर पहुंच सकता है तो यहां पर आपको आपको देख जाएगा देखिए यहां पर नेट बैंकिंग का है डेविट ग्रेडिट कार्ट का है अमेजन पे यूपी आई का है लेकिन यह मैं अने बूल है और पे ओन डिलिवरी भी यहां पर है देखिए इस पर किलिक करते हैं तो यह भी आपको यह प्रोड़क्ट घर तक नही कर सकते हैं तो अब मुझे उमीद है दोस्त अब आप लोग अच्छी तरसे समझ गया होंगे तो आज की इस वीडियो में बस इतना है दोस्त आज की वीडियो काफी ज्यादा पसंद आई होगी और साथ ही नौलेज भी काफी अच्छी मिल गई होगी वीडियो की नीचे ला सेर कर देना तो फिर मिलता हो आपसे फिर एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए खुश रहो और सलमत रहो